Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हमारे पास है ये महिंद्रा बोलेरो गाड़ी और आज मैं इसके जो डायनेमो है, इसके पीछे एक छोटा सा ये जो यूनिट लगा रहता है, इसके बारे में बताऊंगा। एक्चुअली इसे कहते हैं vacuum pump और ये आपके ब्रेकिंग में और जो आपका ईजीआर होता है, इसके खुलने और बंद होने में हेल्प करता है। ब्रेकिंग में कैसे हेल्प करता है मैं बता देता हूँ। ये जो आपका जो पंप है, इससे जो मोटी वाली पाइप जुड़ी हुई है, ये पाइप आपकी आके आपको दिख रहा होगा बड़ा सा यूनिट ब्रेक बूस्टर से जुड़ी रहती है और ये ब्रेक बूस्टर आपकी ब्रेकिंग में हेल्प करता है। तो आइए देखते हैं। इससे पहले आपको यहाँ पे एक बोल्ट दिख रहा होगा। इस बोल्ट से जो इंजन का जो ऑयल होता है, वो उसका जो कुछ पार्ट होता है वो इस पंप में आता है और इस पंप को लुब्रिकेंट करता है, जिससे कि वैक्यूम प्रॉपरली बन सके। और इधर नीचे में आप एक बोल्ट देख रहे होंगे, इधर में मोटा सा है, यह है ऑयल ड्रेन होता है। यहाँ से जो भी ऑयल इसके थ्रू अंदर आता है वो एक बार सर्कुलेट होने के बाद नेक्स्ट टर्न में इस इस जो बोल्ट दिख रहा है इससे वापस चला जाता है इंजन में। तो इसका मेन वर्क है, सबसे जो बड़ा काम है, वैक्यूम बनाना है। और वैक्यूम ये कैसे बनाता है, ये जो इंजन के थ्रू जो रोटेशनल मूवमेंट होती है इस अल्टरनेटर को चलाने के लिए, तो इस अल्टरनेटर का जो मेन शाफ्ट होता है उसी से ये पंप जुड़ा रहता है। और इसके अंदर क्या होता है और ये कैसे वर्क करता है, आइए मैं इसको खोल के आपको दिखाता हूँ। ये हमारा vacuum pump और ये अल्टरनेटर के बॉडी के साथ तीन दस नंबर के बोल्टों के साथ जुड़ा रहता है। और इसको खोलने के लिए आपको उन तीन दस नंबर के बोल्टों को हटाना होगा। उसको हटाने के बाद एक, दो और तीन, तीन आपके ये फोरहेड स्क्रू है, मैंने इनको ढीला कर लिया है, ये इजीली हाथ से भी खुल जाएंगे। ये मैंने खोल लिया, तीनों स्क्रू को मैंने खोल लिया है। अब इसको हम इजीली लिफ्ट कर लेंगे। ये हमारा कवर होता है, इसके थ्रू हमारा ऑयल अंदर जाता है और यहाँ से बाहर आता है। आपको दिख रहा होगा एक छोटा सा होल, इस होल के थ्रू। और आगे देखेंगे हम, इसमें एक ओरिंग भी पड़ी रहती है, इस गैप में दिख रहा, हिल हिलता हुआ दिख रहा होगा, ये आपका रबड़ ओरिंग रहता है। और ये ओरिंग भी हमारी बाहर आ गई। ये होता है हमारा रोटर। इस रोटर में हमारा दिख रहा होगा एक, दो और ये तीन, तीन कार्बन रहता है। जनरली क्या होता है, हमारा कार्बन कट जाता है, या तो हमारा ये कार्बन कटता है या हमारा ये जो दिख रहा होगा आपको, इसमें स्क्रैचेस पड़ चुके हैं। ये ये जो ड्रम है, हाउसिंग है, इसमें स्क्रैच पड़ जाते हैं और इसमें कुछ ज़्यादा ही पड़ गया, इसलिए मुझे चेंज करना पड़ा।
तो जब भी आपको कोई शिकायत है कि आपकी ब्रेक जो है हार्ड लग रही है या ब्रेक एफिशिएंट उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए तो आपको इसको एक काम करना है कि मिस्त्री से ये पार्ट चेकअप करा लेना है। अगर ये आपकी कटी रहेगी तब तो आपको इसको चेंज करना पड़ेगा। अगर आपका ये नहीं कटा है तो आपको कार्बन को क्या करना है कि रिप्लेस करा लेना है। कार्बन आपका ज़्यादा सौ रुपये के बीच में आपका जो कार्बन है ये कार्बन सेट पड़ेगा।
पचास रुपये महँगा नहीं आएगा।
ये जो हमारा है ये माइको मॉडल का है। अगर आपका कोई और मॉडल रहेगा तो उसमें चार कार्बन लगेंगे। जैसे कि हमारे माइको है तो इसमें तीन कार्बन लगेंगे और अगर बोस उसका लेंगे तो उसमें चार कार्बन लगेंगे।
आपका जो
ये जो पंप है प्रॉपर वैक्यूम नहीं बना बना रहा है तो आपको इसके अंदर एक वॉल्व रहता है, उस वॉल्व को ही चेकअप चेक करा लेना है।
खोलने के लिए यहाँ पे।
चौबीस नंबर का रिंच लगेगा और जब आप इसको खोलेंगे तो ये देखिए ये रहता है आपका वॉल्व, ये जो है आपका वॉल्व रहता है। आपको इसको भी चेक कर लेना है कि जो वैक्यूम आपका पंप बना रहा है उस वैक्यूम को ये रोक रहा है या नहीं रोक रहा है। तो बेसिकली हमारे जो पंप में है ख़राबी क्या क्या आती है, या तो ये आपका वॉल्व ख़राब हो जाएगा, या आपकी ये जो हाउसिंग है ये कट जाएगी, या आपके ये जो कार्बन है ये कार्बन घिस जाते हैं। कार्बन घिस जाएंगे तो भी आपका वैक्यूम नहीं बनेगा, कट जाएगी तो भी आपका वैक्यूम नहीं बनेगा, और अगर ये वाल्व ख़राब हो जाएगा तो आपका जो ये वैक्यूम बना रहा है इस वैक्यूम को रोक नहीं पाएगा। तो बेसिकली यही चीज़ ख़राब होती है। और आप अगर आपकी ब्रेकिंग हार्ड हो रही है, उतनी सॉफ्ट नहीं है जितनी होनी चाहिए, तो आपको ये पंप रिप्लेस करा लेना है या इसको चेक करा लेना है कार्बन्स को।